सो हेलो गाइस, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर हम लोग यूट्यूब पे काम करते हैं तो आपने बहुत बार सुना होगा कि यूट्यूब क्वालिटी कंटेंट को ज़्यादा प्रमोट करता है। अगर आप यूट्यूब पे अच्छी क्वालिटीज़ पे वीडियो अपलोड करोगे, लाइक अगर आप 4K पे वीडियोस अपलोड करोगे तो आपका कंटेंट ज़्यादा देखा जाएगा। अब ये बात कहाँ तक का इंपॉर्टेंट रखती है और ऐसा क्यों होता है, और प्लस आपको इस वीडियो में मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि आप जो वीडियो को शूट करते हो तो 4K quality पर अपनी वीडियोज़ को कैसे शूट करें। जो Resolution होता है वो आपके जो बाई डिफ़ॉल्ट कैमरे में होता है वो सेट नहीं होता है। आज मैं आपको वीडियो को 4K quality पर शूट करना सिखाऊंगा, ये तरीका मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले जान लेते हैं कि ये क्यों होता है कि 4K quality videos ज़्यादा देखी जाती हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर दो टाइप्स के लोग हैं, एक जो आपको वीडियो को 480p, 360p या फिर नॉर्मल quality पे अपलोड करते हैं, और एक आप जो अच्छे से बिल्कुल कैमरे से आप 4k video HD quality में वीडियो को अपलोड करते हो। तो मान लीजिए आप किसी व्यूवर्स को कोई वीडियो दिखी, उसने प्ले किया, तो मान लीजिए जहाँ पे उसको 480p की quality दिखेगी तो वहाँ उसको इतना क्लियर समझ में वो चीज़ नहीं आने वाली है। अगर आपने कोई डिटेलिंग, कोई लिखा हुआ, कोई टेक्स्ट समझाया तो वहाँ उसको धुंधला दिखाई देगा। तो वो quality बढ़ाएगा भी तो उतनी अच्छी quality नहीं बढ़ेगी, क्योंकि आपकी जो बाय डिफ़ॉल्ट वीडियो है वही 480p पे है, तो वो quality बढ़ाकर भी क्या कर लेगा। पर अगर आपकी यहीं पे वो HD video पे क्लिक करेगा तो उसको quality भी बढ़ाने की भी ज़रूरत नहीं होगी, वो ऐसे ही बाय डिफ़ॉल्ट जब व्यूवर्स आपकी वीडियो को देखेंगे तो काफ़ी अच्छा आपको देखने को लगेगा, मतलब आपकी वीडियो का बिल्कुल अलग ही हट के दिखाई देगी, अच्छी quality दूर से ही पता चल जाती है कि हाँ ये वीडियो को अच्छी quality पे शूट किया गया है। इसीलिए कहते हैं कि जितने ज़्यादा मान लीजिए आप देख रहे हो कि आपसे बढ़कर हर कोई काम कर रहा है, आप ये तो नहीं हो कि आप बिल्कुल हटकर कंटेंट बना रहे हो तो आपका बिल्कुल यूनिक कंटेंट हो तो लोग आपको देखेंगे। जैसा आप कंटेंट बना रहे हो आपके जैसा बनाने वाले 4000 लोग और हैं यूट्यूब पर, तो मान लीजिए वो भी वीडियो डालेंगे तो आप भी वीडियो डालोगे। ऐसे में मान लीजिए उनकी quality भी अच्छी है तो लोग आपकी वीडियो क्यों देखेंगे। इसीलिए quality बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती है। आप जितनी अच्छी quality दे सकते हो यूट्यूब को उतनी अच्छी quality पे यूट्यूब को वीडियो दीजिए। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपनी वीडियोस को 4K quality में शूट करना होगा। अब HD quality तो नॉर्मल हो गई है, 480p तो कोई यूज़ करते ही नहीं, HD quality पे सब अपलोड करते हैं। तो आप अगर लोगों से अच्छा करना चाहते हो तो आप 4K quality पे वीडियोस अभी से अपलोड करना स्टार्ट कर दो। आप 4K quality पे शूट कैसे करना है, 4K Resolution सेट कैसे करना है, इसके लिए ले चलता हूँ मोबाइल स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको मैं सिखाता हूँ। यहाँ पर आपको इस वीडियो से दो चीज़ें जानने को मिली कि आपको क्वालिटीदार कंटेंट डालने को क्यों कहा जाता है यूट्यूब पर, quality क्यों इंपॉर्टेंस रखती है, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे अब आपको कि सेट कैसे करना है Resolution को, ये दो बातें यहाँ पे सिखाई गई हैं। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी भी मिली तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, जिससे हमारा भी मोटिवेशन बढ़ता रहता है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेंगी। अभी ले चलता हूँ मोबाइल स्क्रीन पर बिना समय गवाए।
सो हेलो फ्रेंड्स, हम लोग आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। चलिए मैं बताता हूँ कि आपका जो कैमरा है उसमें आपको कौन सी सेटिंग करनी है जिससे आपका जो वीडियो का Resolution है वो 4K quality में कन्वर्ट हो जाए। मतलब आप जो भी वीडियो शूट करेंगे वो 4K quality में शूट होएगी और उसको आप जब अपलोड करेंगे तो वहाँ पे आप 4K quality में जब भी कोई वीडियो अपलोड करेंगे तो quality बहुत इंपॉर्टेंट रखती है यूट्यूब चैनल के लिए।
quality वाले कंटेंट को यूट्यूब भी प्रमोट करता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको सबसे पहले यहाँ पर ध्यान देना होगा कि आपको जो बाय डिफ़ॉल्ट कैमरा आपका मोबाइल का आता है उसमें आपको यहाँ पे सेटिंग करने का इतना ऑप्शन नहीं मिलता है, ना ही मैं इसको यहाँ पे आपको कहूँगा कि आप इस कैमरे को यूज़ करो, क्योंकि ये मेरी तरफ से लिए नहीं सही है। आप इसकी जगह यहाँ पे एक कैमरा होता है ओपन कैमरा, मैं कोई पेड प्रमोशन सिर्फ नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, पर यहाँ पे मैं बता दूँ जितने भी यूट्यूबर्स अगर मोबाइल से शूट करते हैं तो उनके मोबाइल में ये एप्लीकेशन अधिकतर होती है ओपन कैमरा, क्योंकि इसको होता क्या है कि इसमें आप बाय डिफ़ॉल्ट अपर्चर, कंट्रास्ट सब सेट कर सकते हो, बहुत सी सेटिंग्स मिल जाती हैं जो आपको यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट कैमरे में नहीं मिलती हैं। तो ये जो कैमरा है ये आप अलग से इसको यहाँ पे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, बहुत ही अच्छी रेटिंग है। इसमें से अगर आपको मैं बताऊं कि यहाँ से आप quality कैसे चेंज कर सकते हो, तो यहाँ से जो quality आएगी ना वो बहुत ही अच्छी आएगी और 4K quality में बहुत ही अच्छी वीडियो शूट होगी। तो दो चीज़ें बताने वाला हूँ, दोनों चीज़ें यहाँ पे बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले खोल लेते हैं अपने कैमरे को, कुछ इस प्रकार की अभी quality आ रही है। अभी चलते हैं सेटिंग वाले ऑप्शन पे, ठीक है। सेटिंग वाले ऑप्शन पे आने के बाद में अभी यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा वीडियो सेटिंग। आपको इस वीडियो सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। बहुत ही छोटी सी ट्रिक आपको बस जानना होगा। अब यहाँ पे लिखा है Video Resolution, ठीक है। यहाँ Video Resolution पे आपको अभी जब सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे अभी देखिए बाय डिफ़ॉल्ट आपको 920 एंड 1080p पे यहाँ पे लिखा हुआ है। अब इसके ऊपर जब आप Resolution बढ़ोगे धीरे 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 धीरे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आपका मोबाइल सपोर्ट करता होगा तो यहाँ पे 4K लिख के आ जाएगा। तो मेरा ये बिल्कुल नया मोबाइल है क्योंकि Realme 7 में 4K quality support करता है, तो आप आराम से 8.29 मेगापिक्सल पे एमपी पे आप यहाँ पे शूट कर सकते हो। सोलह रेशियो नाइन पे यहाँ पे 4K quality यहाँ पे दी जाती है। तो चलिए मैं इस पर सिलेक्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे 4K quality पे वीडियो शूट होगी और यहाँ पे देखिए ये 4K साफ साफ लिख के आ रहा है। तो अगर अब हम लोग कोई भी वीडियो यहाँ पे शूट करते हैं तो यहाँ पे 4K पे ही शूट होगी। तो यहाँ पे अगर मैं कोई भी अगर यहाँ पे वीडियो शूट करूँगा तो 4K quality पे एक एक देख सकते हो आप डिटेलिंग से आएगा। ओके, चलिए आप यहाँ से समझ लीजिए कि अगर आपने कैमरे से कोई वीडियो शूट की और आपकी 4K quality पे यहाँ पे रिकॉर्ड हो चुकी है वीडियो। अब होता क्या है कि लोग एक मिस्टेक कर देते हैं जो मैं आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे जब आप काइनमास्टर को लेके आओगे तो काइनमास्टर पे आप जब कोई भी वीडियो को एडिट करोगे तो एडिट करने पे होता क्या है कि आपकी वीडियो की quality जब आप एक्सपोर्ट करने जाते हो, अगर वहाँ पर आपने 4K से आपने HD पे कर दी, 1080p HD पे कर दी या फिर आपने उससे लो कर दी, तो आपके 4K recording का कोई भी यहाँ पे इंपॉर्टेंस नहीं रह जाता है। बिकॉज आपने वीडियो तो 4K quality में रिकॉर्ड की थी, पर जब आप एक्सपोर्ट उसको कम quality पे कर दोगे तो आपकी वीडियो की quality कम हो जानी है। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए आपने ये वीडियो 4K पे रिकॉर्ड की है, वैसे मैंने ये वीडियो को 4K पे नहीं रिकॉर्ड की है, पर अगर आपने मान लीजिए कोई भी वीडियो को 4K पे रिकॉर्ड किया है तो जब आप एक्सपोर्ट करने के लिए जा रहे हो तो वहाँ पर ये चीज़ आप बिल्कुल ध्यान दीजिएगा कि आपको इसका बिट रेट अच्छा खासा रखना है, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है 140p, ठीक है।
चौदह सौ चालीस पी पे आपको सिलेक्ट कर देना है। अगर आपके यहाँ सिक्सटी एफ पी एस मिल जाता है, मान लीजिए मेरे पे थर्टी मिल रहा है, किसी किसी के में सिक्सटी भी सपोर्ट होता है काइनमास्टर पे, तो आपको सिक्सटी पे करके रखना है और यहाँ पे फुल एच डी पे उसके ऊपर भी सिलेक्ट करके रखना है। किसी किसी के काइनमास्टर में यहाँ पे फोर के लिख के आता है, तो अगर आपके फोर के लिख के आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, फोर के पे सेटिंग कर देनी है। मतलब यहाँ पे ये ध्यान देना है कि आपके काइनमास्टर में जितनी ज़्यादा quality पे एक्सपोर्ट रेट मिलता हो उतनी ज़्यादा quality पे आपको एक्सपोर्ट करना है, क्योंकि अगर आपने शूट फोर के पे किया है और अगर आप बिल्कुल यहाँ पे सेवन ट्वेंटी पी पे या फिर थ्री सिक्सटी पी पे यहाँ पे एक्सपोर्ट करते हो तो Video Quality बहुत ही ज़्यादा दब जाएगी। और अगर आप यहाँ पे फुल एच डी पे यहाँ पे सिलेक्ट करके सिक्सटी एफ पी एस पे करते हो एक्सपोर्ट को, तो आपकी थोड़ी बहुत quality कम होगी, because आपकी फोर के quality थी तो बिल्कुल वैसे ही फोर के quality पे आपकी वीडियो एक्सपोर्ट हो जाने वाली है, क्योंकि पहले से ही आपने उसको फोर के quality दी हुई है और जब वहाँ पे एक्सपोर्ट होगी तो ज़्यादा अंतर नहीं आने वाला है। तो ये दोनों चीज़ों को आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। अगर आपका मोबाइल सपोर्ट करता है तो प्लीज़ मैं कह रहा हूँ कि आप फोर के quality पे वीडियो को एक्सपोर्ट भी कीजिए और शूट भी कीजिए और अपलोड भी कीजिए, जिससे आपका जो चैनल है उसको बूस्ट करे यूट्यूब, और क्वालिटीदार कंटेंट डालोगे तो जल्दी से जल्दी ऑडियंस आपसे इंगेज करेगी। तो दोस्तों आपकी वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन दी है ये बताइए कि ये आपको कैसे लगी है, quality बढ़ाने से क्या इंपॉर्टेंस आपके चैनल पे आई है, ये मुझे फीडबैक ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों ये आपको ट्रिक तो बहुत लोग बताएंगे कि फोर के कैसे चेंज कर सकते हैं, फोर के quality में शूट कैसे कर सकते हैं, पर फ़ायदे क्या होते हैं ये मैंने आज आपको बिल्कुल क्लियरली बता दिए हैं। तो दोस्तों I hope आपको बहुत सी नॉलेज इस वीडियो से मिली होगी। अगर आप भी मेरी वीडियो को सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा भी मोटिवेशन बढ़ा सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। बस आज की वीडियो में इतना ही था। Thanks for watching friend. जय हिंद, जय भारत।